बहुत से बच्चे यह पूछते हैं कि कुछ याद ही नहीं होता, किसी प्रश्न का उत्तर याद ही नहीं होता है, क्या करें? देखिए, याद तो आपको करना ही होगा। तो याद करने के लिए आप क्या कर सकते हैं? कोई प्रश्न याद नहीं हो रहा है तो आप उसको लिखिए, एक बार, दो बार, तीन बार खूब लिखिए। लिखते लिखते आप देखेंगे कि वह प्रश्न आपके दिमाग में बैठता जा रहा है, क्योंकि आप जब लिख रहे होते हैं तो सारी बात आपके दिमाग में आ जाती है। तो लिखने का अभ्यास ज़रूर कीजिए, सिर्फ पढ़ने से नहीं चलेगा, पढ़ने के साथ साथ आप ज़रूर लिखिए। जितना आप लिखेंगे सारी बातें आपके दिमाग में बैठती चली जाएगी। तो लिखने का अभ्यास हमेशा बनाए रखें। आप स्वयं देखेंगे कि लिखते लिखते आपको सारी बात याद हो जाएगी, सारे प्रश्न के उत्तर भी याद हो जाएंगे। और इसके साथ ही साथ एक और फ़ायदा क्या है, जितना आप लिखेंगे आपकी हैंडराइटिंग उतनी अच्छी हो जाएगी। तो हो गया ना सोने पे सुहागा। तो याद तो हो ही गया प्रश्न का उत्तर, आपकी राइटिंग भी सुंदर हो गई है। तो इस बात को हमेशा याद रखिए।